HYBIZnews में आपका स्वागत है। मैं हूं शशि राय, आप देख रहे हैं National News. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी BRICS समिट में शामिल होने के लिए रूस के दौरे पर हैं। उनका यह दौरा दो दिन का होगा। BRICS समिट रूस के कजान शहर में हो रही है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक पीएम मोदी बुधवार को BRICS की मीटिंग में हिस्सा लेंगे। यह दो सेशन में होगी। सबसे पहले सुबह क्लोज प्लेनरी यानी बंद कमरे में बातचीत होगी। इसके बाद शाम को ओपन प्लेनरी होगी। इस दौरान पीएम मोदी कई नेताओं से द्विपक्षीय बातचीत भी करेंगे। पीएम मोदी पिछले चार महीने में दूसरी बार रूस दौरे पर पहुंचे हैं। इससे पहले वे जुलाई में भारत रूस शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने पहुंचे थे। आतंकी गुरपतवंत सिंह पन्नू ने एयर इंडिया प्लेन में बम विस्फोट की धमकी दी है। पन्नू ने कहा, नवंबर में उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख दंगे की चालीसवीं बरसी है। विदेशों में यात्रा करने वाले लोग एक से लेकर उन्नीस नवंबर तक एयर इंडिया से यात्रा न करें। पन्नू की धमकी ने उन्नीस सौ पचासी के कनिष्क विमान धमाके की याद ताजा कर दी है, जब खालिस्तानियों ने एयर इंडिया का विमान हवा में उड़ा दिया था। उसमें सवार सभी तीन सौ उनतीस लोग मारे गए थे। बांग्लादेशी लेखिका तसलीमा नसरीन ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर गृह मंत्री अमित शाह से मदद मांगी है। उन्होंने कहा कि उनका भारतीय रेजिडेंस परमिट जुलाई में एक्सपायर हो गया है और गृह मंत्रालय उसे रिन्यू नहीं कर रहा है। तस्लीमा ने कहा कि भारत उनका दूसरा घर है और बाईस जुलाई के बाद से परमिट रिन्यू नहीं होने के वजह से वे परेशान हैं। उन्होंने कहा कि अगर सरकार उन्हें भारत में रहने देगी तो वे शुक्रगुजार होंगी। Jammu Kashmir में मंगलवार को नए आतंकवादी संगठन तहरीक लब्बैक या मुस्लिम का खुलासा हुआ है। काउंटर इंटेलिजेंस विंग और पुलिस ने मंगलवार को श्रीनगर, गांदरबल, बांदीपोरा, कुलगाम, अनंतनाग और पुलवामा में कई लोकेशन पर छापा मारा। पुलिस ने बताया कि तहरीक लब्बैक या मुस्लिम बैन आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा का ही एक अलग ग्रुप है। काउंटर इंटेलिजेंस विंग और पुलिस का ऑपरेशन अभी जारी है। आपको बता दें, गांदरबल अटैक में एक डॉक्टर समेत सात मजदूरों की जान गई थी। हमले के चश्मदीद ने बताया कि दो आतंकवादी शॉल ओढ़कर आए और मेस में बैठकर मजदूरों पर गोली चला दी। दो सौ करोड़ रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग मामले में जेल में बंद Sukesh Chandrashekhar ने Karan Johar को लेटर लिखा है। लेटर में उसने जैकलीन के लिए धर्मा प्रोडक्शन में हिस्सेदारी खरीदने की इच्छा जताई है। उसने खुद पर लगे सभी आरोपों को झूठा करार दिया है। सुकेश ने Karan Johar के धर्मा प्रोडक्शंस में पचास से सत्तर परसेंट की हिस्सेदारी लेने का प्रस्ताव रखा। सुकेश की पीआर टीम की तरफ से शेयर किए गए लेटर में कहा गया है कि Karan Johar इस प्रस्ताव को एक्सेप्ट कर लेते हैं तो डील अड़तालीस घंटे के अंदर पूरी हो जाएगी। National News में इतना ही। आप देखते रहिए HYBIZnews। नमस्कार।